हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल The Exam Helper में। तो दोस्तों आज आपका Ssc mts exam जो 5 जुलाई को पहली शिफ्ट का था उसका एग्जाम जो है वो कंप्लीट हो चुका है और उसके जो जीके के लगभग सभी क्वेश्चन है वो हमारे पास आ गए हैं। कौन कौन से क्वेश्चन है, कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, पूरा इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा और ध्यान से देखिएगा। ये आपकी आगे आने वाली जो शिफ्ट होंगी उसके लिए महत्वपूर्ण होने वाला है, या आपका जो एग्जाम है आगे आने वाले दिनों में है, क्योंकि 26 जुलाई तक ये एग्जाम चलेंगे तो आपके लिए ये महत्वपूर्ण होने वाला है। यहाँ से आपको क्वेश्चन पता चल जाएंगे किस किस टॉपिक से आ रहे हैं, तो वह वो टॉपिक आप जो है कवर कर सकते हैं, तो उससे आपके मार्क्स यहाँ पर इंक्रीज़ हो सकते हैं। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं Ssc mts exam analysis 5 July 1st shift. तो यहाँ पर जो मैंने रिव्यू लिया उनके जो अटैम्प्ट हैं देखिए 78, 88, 91, 82, 83, 75, 99, 95, 79, ये उनके अटैम्प्ट रहे। पहले दिन हम देखेंगे मैथ, रीजनिंग और इंग्लिश तीनों का रिव्यू हम पहले दिन देखेंगे बस। उसके बाद आगे आने वाले जो दिन होंगे उसमें हम केवल और केवल जीके का यहाँ पर रिव्यू देख रहे होंगे। तो पहले दिन में आपको पता चल जाएगा कि मैथ्स से कौन से टॉपिक पूछे जा रहे हैं। ठीक है, तो मैथ्स के टॉपिक देख लेते हैं। लेवल की बात करें ईजी रहा था, यहाँ सी I S I से पूछे गए थे, जिसमें 2 ईयर के डिफरेंस वाले क्वेश्चन होते हैं ना, वो पूछा गया था। ठीक है, 1 से 2 क्वेश्चन आए थे। परसेंट से 2 से 3 क्वेश्चन या 1 से 2 कह लें, 2 से 3 बताए थे किसी कैंडिडेट ने, तो वो पूछे गए थे। और ये, ये वाला पूछा गया था कि इतने मैथ्स से हैं, इतने साइंस से हैं और बोथ से, तो इस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा। एवरेज से क्वेश्चन पूछा गया, रेशियो से, स्पीड एंड डिस्टेंस, मेंसुरेशन से अच्छे खासे क्वेश्चन आ रहे हैं, 3 क्वेश्चन आ रहे हैं। ठीक है, क्यूबॉइड हो गया, शंकु हो गया, इस टाइप से, तो मेंसुरेशन अच्छे से करके जाइएगा। इसके अलावा डी आई से आए थे 1 से 2 क्वेश्चन, सिंप्लीफिकेशन से 2 क्वेश्चन आए थे। ठीक है, तो सिंप्लीफिकेशन करके आइएगा। बाकी प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, water and steam, time and work, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। रीजनिंग की बात करें तो ये भी ईजी थी, जिसमें नंबर सीरीज से 1 से 2 क्वेश्चन थे। बाकी जो आपकी नॉन वर्बल रीजनिंग होती है वहाँ से कुल मिलाकर आपके 4 से 5 क्वेश्चन थे, जिसमें मिरर इमेज का एक था, पेपर फोल्डिंग के 2 थे, और बाकी के जो आकृति वगैरह वाले होते हैं वो थे। तो इस, इस टाइप से 5 से 6 क्वेश्चन पूछे गए थे। ऑर्डर एंड रैंकिंग से 3 क्वेश्चन थे, डायरेक्शन से 1 क्वेश्चन था, एनालॉजी से 2 से 3 क्वेश्चन थे, कोडिंग डिकोडिंग, कोडिंग जो डिकोडिंग होता है उससे भी 1 से 2 क्वेश्चन थे, जो ऑड वन आउट होता है उससे भी 1 क्वेश्चन थे, सिलॉक्स से आपके 2 क्वेश्चन पूछे गए, और जो सेटिंग अरेंजमेंट होता है उससे भी 2 से 3 क्वेश्चन पूछे गए थे, पजल और सेटिंग को मिलाकर। ठीक है, तो यही रीजन निकला। इंग्लिश की बात करें तो साइनो और एंटो पूछे जा रहे हैं, 2 से 3 क्वेश्चन। इसमें एक काजोल हमें मिला, इसका पूछा गया था कि बताइए एंटोनिम्स क्या हुआ। ईडियम्स एंड फ्रेजेस पूछा गया, ठीक है, एप्पल पाई करके एक पूछा गया था शायद। ठीक है, एक्टिव पैसिव से तो आता ही एक, ठीक है, यहाँ से, और एरर डिटेक्शन पूछे गए थे आपसे, क्लोज टेस्ट 5 नंबर का पूछा गया। इसके अलावा वन वर्ड सब्सटीट्यूशन भी आपसे पूछा गया। ये बात करें मॉड लेवल जो ईजी टू मॉडरेट देखा गया इंग्लिश का। चलिए अब हम आए हैं जीके पे कि कहाँ से क्या पूछा जा रहा है। ठीक है, चलिए तो जीके की बात करें, लेवल ईजी टू मॉडरेट रखा था, जिसमें आपको साइंस के 4 से 5 क्वेश्चन देखने को मिले थे। चलिए इसके अलावा जो करंट अफेयर है आपका, उससे भी 4 से 5 क्वेश्चन मिले थे, जिसमें 2021 के जुलाई और अगस्त तक के करंट अफेयर पूछे गए। साथ ही साथ मार्च अप्रैल फरवरी के 2022 के भी करंट अफेयर देखने को मिले हैं। चलिए दोस्तों, ये जो क्वेश्चन है 90% से ज़्यादा ऑथेंटिक क्वेश्चन है। अगर आपको फिर भी कोई क्वेश्चन में डाउट लगता है कि ये क्वेश्चन नहीं पूछा गया या इसमें कोई मॉडिफिकेशन कराना है तो कमेंट सेक्शन में कर देना, नेक्स्ट वीडियो आएगी तो उसमें मैं इसको करेक्ट कर दूंगा। ठीक है, जहाँ तक है 90% से ज़्यादा ऑथेंटिक क्वेश्चन है। ठीक है, चलिए, पहला क्वेश्चन था कि जो आर्टिकल 370 है ये इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन था। ये देखिए, ये जम्मू कश्मीर के विशेष अधिकार से रिलेटेड था। इसको 5 अगस्त 2019 को एक प्रस्ताव लाया गया था इसके लिए, और इसे 31 अक्टूबर 2019 को आपको एक यूटी बना दिया गया था इसे और लद्दाख को, ठीक है। जगन्नाथ मंदिर से रिलेटेड पूछा गया था क्वेश्चन, तो ये पूरी उड़ीसा में स्थित है। काजीरंगा नेशनल पार्क से पूछा गया था, तो देखिए जो स्टार लगाना वो तो आपको करके जाना है वो टॉपिक, जैसे मंदिर वाला जो टॉपिक है वो आपको करके जाना है। 2 से 3 क्वेश्चन इसी शिफ्ट में पूछे गए, ठीक है, अभी बताऊंगा आगे। और जो नेशनल पार्क है ये भी टॉपिक आपको करके जाना है, क्योंकि ये आप कर सकते हैं हाल ही में, ठीक है। तो काजीरंगा जो नेशनल पार्क है ये आपका असम में स्थित है, यहाँ पर एक सींग वाला गैंडा पाया जाता है। तो जितने भी नेशनल पार्क है आपको सभी करके जाना है। इसके अलावा पूना पैक्ट कब हुआ था, तो जो पूना पैक्ट है आपका ये हुआ था 1932 में, किस किस के बीच, महात्मा जी और अंबेडकर जी के बीच हुआ था पूना पैक्ट, ठीक है, तो याद रखना है। इसके अलावा ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए गांधी इरविन समझौता ये कब हुआ था, तो ये 5 मार्च 1931 को पूछा गया था। ये एडिशनल फैक्ट है जो मैंने बताया, हो सकता है नेक्स्ट शिफ्ट में ये पूछा जाए, ठीक है। चलिए, इसके अलावा जो आपके सविनय अवज्ञा आंदोलन थे, ठीक है, और दांडी मार्च था, आपको ये याद करके आना, ये डेट पूछी जाती है। इसके अलावा डल झील कहाँ है, तो झीलें जितनी भी हैं उनको आपको पढ़ के जाना है, क्योंकि झीलों से ये क्वेश्चन बन रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो डल झील पूछी गई थी तो ये जम्मू कश्मीर में हो जाएगी। इसके अलावा जम्मू कश्मीर में एक और झील है जिसका नाम है वुलर, जो भारत की सबसे मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। इसके अलावा कुछ एडिशनल है, जैसे चिल्का लेक कहाँ है तो उड़ीसा में स्थित हो जाएगी, और पुलीकट कहाँ है तो ये कोले पुलीकट और कोलेरू दो पूछी जाती हैं जो कि आंध्र प्रदेश में स्थित है। इसके बाद सांबर झील कहाँ है तो ये राजस्थान में है, ठीक है। हो सकता है नेक्स्ट चैप्टर में आपसे इससे क्वेश्चन पूछा जाए। अगला है पानीपत का युद्ध से रिलेटेड एक क्वेश्चन था, तो मैंने तीनों युद्ध लिख दिए, कब कब हुए थे और किसके बीच हुए थे और किसने जीता था, तीनों चीज़ें लिख दी हैं। हो सकता है नेक्स्ट शिफ्ट में आपको देखने को मिले। तो पानीपत का पहला जो युद्ध था ये डेट पूरी पूछी जाती है, पूरी याद रखना, 21 अप्रैल 1526 को हुआ था, बाबर और इब्राहिम लोदी, और जो टिक लगा है वो उन्होंने इसको जीता था। दोस्तों इसकी जो पीडीएफ है मैं आपके टेलीग्राम पर डाल दूंगा, नीचे इसकी लिंक मिल जाएगी The Exam Helper Telegram के नाम से, तो उसे ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी। चलिए, तो ये हुआ था 21 अप्रैल 1526, बाबर इब्राहिम इब्राहिम लोदी बाबर जीता। सेकंड जो हुआ था ये 5 नवंबर 1556 को अकबर और अकबर की तरफ से बैरम खान लड़े थे और हेमू के बीच जो अफगान सेना से लड़ा था, जीता कौन था, अकबर। तीसरा 14 जनवरी 1761 को हुआ था, जिसमें अहमद शाह अब्दाली और मराठा सेना के बीच हुआ था, जो कि अफगान और सदाशिवराव लड़े थे, और जीता कौन था, अहमद शाह अब्दाली। चलिए अगला है सोमनाथ मंदिर। तो मंदिर वाला मैंने बताया ना कि काफ़ी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं मंदिर से, तो ये तीन टोटल क्वेश्चन पूछे गए, तो इसको अच्छे से करके जाइएगा, जितने भी मंदिर हैं वो रट लीजिएगा। चलिए सोमनाथ मंदिर की बात करें तो ये किससे रिलेटेड है, इससे पूछा गया था, तो ये गुजरात में स्थित है और 1025 ईस्वी में महमूद गजनवी ने इस पर आक्रमण किया था, ठीक है। अगला है जो त्यौहार वगैरह होते हैं उनसे भी एक से दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो त्यौहार वाला आप करके जाइएगा। दोस्तों अगर आपको ये पढ़ना है फेस्टिवल वगैरह हो गया या नृत्य वगैरह, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। अगर ज़्यादा हंड्रेड प्लस कमेंट आ गया कि आप ये टॉपिक करा दीजिए तो मैं उसको करा दूंगा, ठीक है। चलिए, तो ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए, लाइक एंड शेयर और कीजिए अपने दोस्तों के साथ। अगला है बथुकम्मा फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है, तो ये आपका जो है तेलंगाना में मनाया जाता है, और ये एक प्रकार का फ्लावर फेस्टिवल यानी कि फूलों का त्यौहार है। अगर आपसे पूछ ले बताइए सिगमो कहाँ मनाया जाता है, हो सकता है पूछ ले, तो ये गोवा में मनाया जाता है, ठीक है। थाई पुसम पूछ ले, थाई पुसम कहाँ मनाया जाता है, तो ये आपका मनाया जाता है तमिलनाडु में, ठीक है। पोंगल भी तमिलनाडु में मनाया जाता है। तो इस तरीके से आपको जितने भी त्यौहार हैं वो रट के जाना है, ठीक है।
चलिए अगला है, एक एक और फेमस है चापचार कटु महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? चापचार कटु, तो ये मिजोरम में मनाया जाता है, कहाँ? मिजोरम, ठीक है, तो ये आपको याद रखना। अगला है वो जो डेज होते हैं, डेज और उनकी थीम्स, वहाँ से एक क्वेश्चन आ रहा है तो ये भी स्टार लगा, ठीक है। तो हेल्थ डे कब मनाया था? सात अप्रैल को। हो सकता है आपसे पूछ ले कि डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब हुई थी, तो ये हुई थी नाइनटीन फोर्टी एट को, ठीक है। बेकिंग सोडा का फॉर्मूला पूछा गया, तो ये साइंस से क्वेश्चन पूछा गया आपका, बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है, तो ये पूछा गया N A H C O three होता है। अगर आपसे पूछे नेक्स्ट शिफ्ट में बताइए धोने का सोडा क्या होता है, तो N A two C O three हो जाएगा आपका धोने का सोडा, ठीक है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का आयोजन कहाँ किया गया था? तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का आयोजन हरियाणा पंचकुला में की, जी, आ, किया गया था। अगर पूछ ले कि इसका विनर कौन था तो हरियाणा विनर हो जाएगा, अगर शुभंकर पूछ ले तो धाकड़ हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपसे पूछा, अगर संस्करण पूछ ले तो फोर्थ संस्करण था इसका, ठीक है। अगला पूछा गया था कि कुचिपुड़ी की जो फेमस पर्सनैलिटी व्यक्ति हैं ये कौन है, तो चलिए इसके लिए मैं आपको पूरी जो जितने भी आपके शास्त्रीय नृत्य हैं उनसे जो फेमस पर्सनैलिटी है उसकी फोटो दिखाता हूँ, तो आप उसको पढ़ लीजिएगा स्क्रीनशॉट लेकर, ठीक है। वहाँ से हो सकता है नेक्स्ट शिफ्ट में आपको क्वेश्चन मिल जाए। तो दोस्तों ये है आपके जो फेमस फेमस पर्सनालिटीज़ हैं रिलेटेड टू डांस। तो कुचिपुड़ी आपसे पूछा गया, ये इतने सारे जो हैं यामिनी करके है ना, कृष्णमूर्ति, रागिनी देवी, ये इतने सारे जो रिलेटेड आप आपके ऑप्शन में जो रहेगा वो आंसर रहेगा। इसी प्रकार से जितने भी यहाँ लिखे हैं भरतनाट्यम, हो सकता है नेक्स्ट शिफ्ट में आपसे पूछ ले, तो ये सारे आप पढ़ के जा सकते हैं हाल ही में, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन आपसे आर्टिकल थर्टी से पूछा गया था कि ये आर्टिकल थर्टी किससे रिलेटेड है, तो ये भारतीय संविधान का आर्टिकल तीस है जो कि देश में धार्मिक या भाषाई अल्पसंख्यकों को कई अधिकार देता है। यह आर्टिकल ही इन अल्पसंख्यकों को देश में देश देश में देश में शैक्षणिक संस्थानों की स्थापना और प्रशासन के लिए अधिकार देता है, ठीक है। तो आर्टिकल थर्टी से भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। और इसके अलावा चलिए और बताता हूँ। तो दोस्तों ये बता दिया कुचिपुड़ी वाला और आर्टिकल थर्टी वाला। अगला पूछा गया था कोणार्क मंदिर, तो फिर से आपको मंदिर से यहाँ पर क्वेश्चन देखने को मिला है। तो कोणार्क मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये पूरी उड़ीसा में स्थित है। इससे रिलेटेड जितने भी फैक्टर मैंने सारे लिख दिए हैं, पूरी उड़ीसा में है। किस वंश ने बनवाया? तो गंग वंश ने। और गंग वंश के किस शासक ने? तो नरसिंह देव फर्स्ट ने। इसे ब्लैक पैगोडा के नाम से जाना जाता है। और कब बनाया गया था? तेरहवीं शताब्दी में। और इसे यूनेस्को में कब शामिल किया गया था? तो उन्नीस सौ चौरासी में, ठीक है। तो सारे फैक्टर्स बता दिए। चलिए अगला पूछा गया, ये भी इंपॉर्टेंट है, जितने भी हेडक्वार्टर होते हैं, जितनी भी संस्थाएं वो इंटरनेशनल हेडक्वार्टर, वो आपको पढ़ के जाना है। आसियान पूछा गया, बताइए आसियान की स्थापना कब हुई थी और कहाँ हुई थी? तो आसियान की स्थापना आठ अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को हुई थी, जकार्ता इंडोनेशिया में इसका मुख्यालय हो जाएगा। अगर नेक्स्ट शिफ्ट में पूछ ले सार्क का, बताइए सार्क का मुख्यालय कहाँ है, कब स्थापना हुई? तो उन्नीस सौ पचासी में स्थापना हुई, काठमांडू नेपाल में स्थापना है। और आसियान की बात करें तो दोस्तों दस सदस्य मेंबर हैं किसके? आसियान के। बिम्स्टेक पूछ ले, बिम्स्टेक की स्थापना कब हुई? तो उन्नीस सौ संतानवे, ढाका बांग्लादेश में मुख्यालय हो जाएगा। यूएनओ पूछ ले तो चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को इसका मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क में स्थित हो जाएगा, ठीक है। चलिए डब्ल्यू एच ओ मैंने बताई दिया। चलिए अगला है कि ओलंपिक दो हज़ार चौबीस कहाँ होगा? तो ये पेरिस फ्रांस में होगा। हो सकता है नेक्स्ट शिफ्ट में पूछ ले दो हज़ार सोलह का कहाँ हुआ था? तो रियो ब्राजील में। बीस इक्कीस वाला कहाँ हुआ? टोक्यो में। और दो हज़ार अट्ठाईस वाला कहाँ होगा? लॉस एंजलिस में। चलिए अगला है आईपीएल दो हज़ार बाईस का जो उप विजेता है ये कौन रहा? तो ये रहा था राजस्थान रॉयल्स। विनर कौन था? गुजरात टाइटंस। स्पॉन्सर कौन है? टाटा। टोटल टीम इस बार खेली थी दस। संस्करण कौन सा था? पंद्रहवा। इसके रिलेटेड कुछ आपको एक दिखा देता हूँ, चलिए। तो दोस्तों जो आईपीएल आपका दो हज़ार बाईस वाला हुआ था, इससे रिलेटेड जितने भी फैक्ट हैं वो आपके यहाँ पर हैं, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लिए, हो सकता है नेक्स्ट शिफ्ट में इससे ही एक क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाए, ठीक है।
अगला प्रश्न पूछा गया दोस्तों कि बताइए मौलिक कर्तव्य कितने हैं? तो ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं जिन्हें बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़ा गया था, ठीक है। और इन्हें जो है कौन से भाग में? फोर ए में जोड़ा गया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए, और यहाँ पर जो इस ये मौलिक कर्तव्य लिए गए थे ये रशिया से लिए गए थे सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर। और ग्यारहवा जो मौलिक कर्तव्य ये शिक्षा से संबंधित है। ये क्वेश्चन गयासुद्दीन बलबन से रिलेटेड पूछा गया था कि इसे कौन सा पद वगैरह दिया गया था इस टाइप से, ठीक है। तो हिस्ट्री से एक से दो क्वेश्चन पूछे गए थे। अगला पूछा गया था जनगणना से, तो जनगणना को आपको पढ़ के जाना है, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछ रहा है दो हज़ार ग्यारह में जनगणना में लिंगानुपात कितना था? तो नौ सौ तैंतालीस था। अलग अलग लिखा है मैंने कि हाईएस्ट कहाँ पर था, तो केरला में था एक हज़ार चौरासी, उसके बाद तमिलनाडु में नौ सौ छियानवे, यूटी में पूछ ले तो एक हज़ार सैंतीस जो कि पुडुचेरी में था। मिनिमम कहाँ का था तो हरियाणा का था एट सेवन नाइन, उसके बाद जम्मू कश्मीर एट एट नाइन। अगर यूटी में पूछ ले तो ये था दमन दीव में छः सौ अट्ठारह, ठीक है। चलिए, अंत्योदय योजना जो योजना वाला टॉपिक है उससे भी एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो जितनी भी योजना है केंद्र सरकार की वो आपको पढ़ के जानी है कि अंत्योदय योजना किससे रिलेटेड है। तो ये उद्देश्य इसका था कि गरीबों में जो सर्वाधिक गरीब है उनकी मदद करना। कब स्टार्ट हुई? दो हज़ार में। राजस्थान में कौन सी नदी बहती है, इस टाइप से एक क्वेश्चन था, ऑप्शन नहीं मिल पाए। तो दो नदी हैं, एक है लूनी, एक है चंबल। इसके अलावा कोई और आंसर था तो आप बता सकते हैं, ठीक है। लूनी है और एक है चंबल, ठीक है। अगला था नरेंद्र मोदी से रिलेटेड एक बुक के ऊपर क्वेश्चन था, ठीक है। तो ये एग्जैक्ट नहीं मिल पाया तो मैं बताता हूँ। देखिए, एक बुक है एग्जाम वॉरियर्स और दूसरी है कर्म योद्धा जो कि अमित शाह ने लिखी थी नरेंद्र मोदी जी के ऊपर। चलिए, अगला पूछा गया स्पोर्ट्स से, देखिए दूसरा क्वेश्चन है ये, तो तीसरा है, तो तीसरा एक ओलंपिक से, एक आईपीएल से और एक हॉकी से। दो हज़ार अट्ठारह का हॉकी किसने जीता था? ये बेल्जियम ने जीता था, ठीक है। और अगला क्वेश्चन पूछा गया अवार्ड से कि स्वर कोकिला किसे कहा जाता है? तो लता मंगेशकर को कहा जाता है। अगर इनसे रिलेटेड अदर क्वेश्चन पूछ ले, जैसे कि इन्हें भारत रत्न का मिला दो हज़ार एक में, पद्म विभूषण का मिला उन्नीस सौ निन्यानवे में, और उन्नीस सौ नवासी में दादा साहेब फाल्के जो अवार्ड था इन्हें मिला था। ये दोस्तों लगभग सत्ताईस प्रश्न है, एक दो क्वेश्चन ज़्यादा ही है, जितने स्टूडेंट ने बताया मैंने सारे लिख दिए, ठीक है। अब आप में आप बता सकते हैं कौन सा इसमें क्वेश्चन नहीं था या किसी में मॉडिफिकेशन कराना। वैसे नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा आपको पता चल गया होगा कि ऑथेंटिक क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए, और दोस्तों इसकी पीडीएफ के लिए मैंने आपको बता दिया कि कहाँ मिलेगी, ठीक है। चलिए मैं बताता हूँ एक बार। तो दोस्तों अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा ये टेलीग्राम चैनल है, इस नाम से ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे लिंक है या डायरेक्ट सर्च करेंगे तो आ जाएगा। और ये चैनल सब्सक्राइब कर लेना अगर वीडियो अच्छा लगा हो, आगे आने वाली शिफ्ट का रिव्यू लेने के लिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।